अस्सलाम वालेकुम, Yasmin Huma Khan चैनल में आज मैं बनाने जा रही हूँ क्रीमी chicken tikka, जो कि आपने बहुत ज़्यादा शौक़ से खाई होगी दिल्ली में। ये दिल्ली का बहुत ज़्यादा फेमस है और सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद होता है। ख़ास तौर से इसे चपाती रोटी के साथ में सर्व किया जाता है, वैसे आप किसी भी चीज़ के साथ में इसको खा सकते हैं। तो ये एक स्टार्टर भी है और ये खाने के साथ भी खाया जाता है, दोनों के साथ ही ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आज जो हम क्रीमी chicken tikka बनाने जा रहे हैं, इसके लिए मैंने सात सौ ग्राम के बराबर चिकन ले लिया है। इसको अच्छी तरीके से हमने वॉश कर लिया है। चिकन हमारा हड्डी वाला है, तो अब इसके अंदर हम थोड़ा सा मैरिनेट करेंगे। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं, लेकिन जितने जाते हैं मैं इसके अंदर मैरिनेट कर दूँगी। तो सात सौ ग्राम चिकन अच्छी तरह से वॉश किया हुआ है हमारे पास में। एक टेबल स्पून हमारे पास में है ये क्रश की हुई ग्रीन चिली, ये देखें हम, इसको मैंने मोटा मोटा सा क्रश कर लिया है इस तरह से। तो हम ये इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये चार हरी मिर्चें थी बारीक वाली, जो तीखी होती हैं, ये वो वाली हरी मिर्च थी। अब इसके अंदर हम डालेंगे दो बड़े चम्मच दही। दही को मैंने अच्छी तरीके से बीट कर लिया है और दही एकदम फ्रेश होना चाहिए, ज़्यादा खट्टा ना हो, क्योंकि ज़्यादा खट्टा होगा तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। हाफ़ लेमन का हम यहाँ पर जूस ऐड कर लेंगे। तो हाफ़ लेमन लिया है मैंने, अब इसका मैं जूस ऐड कर लूँगी। एक टीस्पून हम इसके अंदर डालेंगे काली मिर्चें दरदरी कुटी हुई हैं और फ्रेश कूट कर डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आएगा। एक टीस्पून ही मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी Chat Masala Powder. एक tablespoon ginger garlic paste add कर लेंगे। एक टीस्पून ऊपर तक भरकर हम यहाँ सॉल्ट ऐड कर लेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, कवर कर देंगे और तकरीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। और मैं इसको किचन काउंटर पर ही छोड़ दूंगी। चिकन को मैरिनेट हुए एक घंटा हो चुका है, तो अब इसे हम कुक करना स्टार्ट करेंगे। अब इसमें क्या करेंगे, पहले हम इसमें अच्छी तरीके से चम्मच चला लेंगे इस तरह से, ताकि मसाला हमारा दोबारा से मिक्स हो जाए। पैन को मैंने गर्म कर लिया है, साथ ही इसके अंदर एक टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है। ये देखें आप, बहुत थोड़ा सा ऑयल मैंने ऐड किया है, एक टीस्पून ऑयल से भी काम चल जाएगा, क्योंकि इसको हम बाद में बटर डालने वाले हैं बहुत सारा सा। तो यहाँ पर हमने क्या करना है कि सारे पीसेस को अरेंज कर देंगे पूरे पैन के अंदर। तो पैन के अंदर मैंने पूरा चिकन अरेंज कर दिया है। अब इसे हम कवर कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसे तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से कुक हो जाने देंगे। जब इसके अंदर नीचे से ग्रिल मार्क आ जाएंगे तब हम इसको फ्लिप करेंगे। सात मिनट हो गए हैं, तो अब इसको हम इस तरीके से फ्लिप कर देंगे। नीचे से ग्रिल मार्क्स आ चुके हैं चिकन के अंदर, तो सभी पीसेस हम यहाँ पर फ्लिप कर देंगे। तो चिकन को फ्लिप करने के बाद में तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए हम दूसरी साइड से भी पकाएंगे, लेकिन अब बीच बीच में हम इसमें चम्मच चलाते रहेंगे, क्योंकि अब इसके अंदर पानी नहीं है तो नीचे से चिकन जल सकता है, इसलिए हम बीच बीच में इसमें चम्मच चलाते रहेंगे, थोड़ा सा हिलाते रहेंगे चिकन को। और चिकन जब तक गलता है हमारा तब तक हम इसे कुक करेंगे।
तो चिकन को पकते हुए तकरीबन हमारे पाँच से सात मिनट और हो गए हैं। चिकन अच्छी तरीके से गल भी गया है और अच्छे से इसमें ग्रिल मार्क्स आ चुके हैं। तो अब हमने क्या करना है कि इसको देना है थोड़ा स्मोकी फ्लेवर। आप इसको इस तरीके की नेट आती है उस पर रखकर डायरेक्ट फ्लेम पर भी सेक सकते हैं, लेकिन मैं इसमें सिर्फ चारकोल का फ्लेवर दूंगी, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। तो हम बीच में थोड़ी सी जगह बना देंगे इस तरह से और जलता हुआ चारकोल हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसे हम कर देंगे कवर और तकरीबन पाँच मिनट के लिए इसको इसी के स्मोक में रहने देंगे ताकि अच्छी तरीके से फ्लेवर आ जाए स्मोक का। तो ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ पे क्रीम ले ली है, अमूल की फ़्रेश क्रीम भी ले सकते हैं आप। मैंने यहाँ पर डेयरी वालों से क्रीम मंगाई है जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी की होती है, मैंने वहीं से मंगाई है। अगर आपको वो अवेलेबल ना हो तो अमूल की फ़्रेश क्रीम आती है, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मेरे पास में तीन सौ ग्राम है। साथ ही हमने यहाँ पर ले लिया है ये दही और यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून ऊपर तक भरकर मैंने घर का जमा हुआ गाढ़ा दही लिया है। जो दही है हमारा वो बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर ग्रेवी आपकी खट्टी लगेगी। तो आपका जो दही है वो एकदम फ्रेश होना चाहिए जिससे आपकी ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी। अब इसको हम डाल देंगे मिक्सी के जार में और दही डाल देंगे इसके अंदर। तीन से चार टेबल स्पून लिया है मैंने और ये फ्रेश है। अब इसको हम हल्का सा ही चलाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं चलाएंगे, नहीं तो घी अलग हो जाएगा और जो पानी है वो हमारा अलग हो जाएगा। तो हल्का हल्का करके हम इसमें दो दफ़ा चलाएंगे, बस दस दस सेकंड के लिए। दही और क्रीम को हमने इस तरीके से थिक कर लिया है, बस हल्का सा ही चलाना होता है। तो ये इस तरीके की हो जाएगी, बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी। ये देखें आप, बहुत ही अच्छा टेक्सचर हो चुका है। तो ये जब हम ग्रेवी में डालेंगे तो बहुत अच्छी ग्रेवी इसकी बनकर तैयार होगी। एक सौ पचास ग्राम हमने यहाँ पे अमूल का बटर ले लिया है, ये सॉल्टेड वाला है। तो मैंने ग्रेवी के अंदर कोई सॉल्ट ऐड नहीं करना है क्योंकि बटर हमारा सॉल्टी है। इसको हम गर्म करने के लिए रख देंगे और इतना गर्म कर लेंगे कि अच्छा तेज़ हो जाए। तो अब इसको हम असेंबल कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो ट्रे ली है इसके अंदर हम आधी ग्रेवी नीचे की तरफ रखेंगे इस तरह और बाकी की हम ऊपर से ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो चारकोल रखा था पैन के अंदर उसको मैंने हटा दिया है और दोबारा से मैंने गर्म कर लिया है इसको। अब इसको हम जो ऑयल है उसको बचाते हुए सारा चिकन इसके अंदर अरेंज कर लेंगे। और अब इस पर हम डालेंगे थोड़ा सा फ्रूट चाट मसाला। बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा जो चिकन है वो काफ़ी ज़्यादा फ्लेवरफुल है। बाज़ार का इतना ज़्यादा फ्लेवरफुल नहीं होता है, टेस्ट तो बहुत अच्छा होता है लेकिन फिर भी वो इतना फ्लेवरफुल नहीं होता है। तो इसके अंदर हमने थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल किया है। दोबारा से फिर से हम वही ग्रेवी ऐड कर देंगे, देखिए इस तरह से। अब इसके अंदर हम डालेंगे बटर। इसको मैंने अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है, ये देखिए आप, देखने में कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव हो गया है, खाने में बेहद ही मज़ेदार है। तो बनाइए, खाइए और बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। रेसिपी पसंद आने पर लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। आप इसको चपाती रोटी के साथ में ख़ासतौर से सर्व कीजिएगा क्योंकि इस चपाती रोटी के साथ में ये बहुत लाजवाब लगता है। तो ये बहुत ही मशहूर है दिल्ली का, इसको बनाइएगा ज़रूर और एक दफ़ा ट्राई करने के बाद में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। रेसिपी पसंद आने पर लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। चैनल को मेरे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। हाजिर होंगी एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए रखें अपना और अपनों का ख्याल। अल्लाह हाफिज़।